गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं रेलवे रिक्रूटमेंट सेल यानी रेलवे के तरफ से आई हुई अप्रेंटिसशिप वैकेंसी के बारे में। जी हाँ स्टूडेंट, जैसा कि स्टूडेंट की तरफ से बहुत ज़्यादा क्वेरीज हो रहे थे कि सर रेलवे का जो है अप्रेंटिस का फॉर्म है वो कब आएगा, तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे फॉर्म जो आपका आ चुका है और इसका जो ओपनिंग डेट है मीन्स आप लोग जब से फिलअप कर सकते हैं तो यहाँ पे दो अगस्त दो हज़ार इक्कीस से फॉर्म फिलअप होगा और यहाँ पे क्लोजिंग डेट की बात करें तो एक नौ दो हज़ार इक्कीस यानी यहाँ पे आपको एक मंथ के आसपास टाइम जो यहाँ पे आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सारा डिटेल्स में हम लोग जानेंगे कि क्या-क्या इसके लिए चाहिए आपको, कौन-कौन से ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, मिनिमम क्वालिफिकेशन वगैरह क्या होना चाहिए, तो सारा कुछ मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा कैसे आपको अप्लाई करना है, ये सारा प्रोसेस बताऊँगा। और साथ ही साथ जब इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होगा तो उस समय मैं एक सेपरेट वीडियो जो आपको बना दूँगा जैसे कैसे आपको फिलअप करना है उसके ऊपर, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करने के पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चैनल पे आपको जो आईटीआई से रिलेटेड सारे अपडेट्स जो यहाँ पे आपको मिल जाता है, चाहे आपका जॉब रिलेटेड अपडेट्स हो, चाहे आपका एग्ज़ाम से रिलेटेड अपडेट्स हो, तो सारे यहाँ पे आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप लोग जो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे देखिए मिनिमम जो आपका क्वालिफिकेशन वगैरह क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे ये सारी चीज़ हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो यदि देखिए सबसे पहले यदि आप रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं तो इसका बेनिफिट ये है कि आपको जब भी यहाँ पे रिक्रूटमेंट होगा तो उस समय आपको ट्वेंटी परसेंट जो सीट है वो रिजर्व रहते हैं आपका अप्रेंटिस वाले स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो उनको यहाँ पे बेनिफिट दिया जाता है, तो इसलिए यहाँ पे ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो वो रेलवे के थ्रू रेलवे में जाना चाहते हैं। सब सिंपल सी बात है, जो जिन्होंने आईटीआई किया उनका फर्स्ट ड्रीम रहता है कि उनको रेलवे में जाना है, तो इसलिए भी आप लोग यदि यहाँ से अप्रेंटिस करते हैं तो आपको आगे चल के बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। और यहाँ पे यदि आप बात करें हम लोग सेंट्रल आपका नॉर्थ सेंट्रल रेलवे की तरफ से यहाँ पे अप्रेंटिसशिप का फॉर्म जो वो आया हुआ है, तो नॉर्थ सेंट्रल रेलवे में यदि बात करें तो आपको यहाँ पे प्रयागराज हो गया जो कि यूपी में आता है आपका, आगरा हो गया, ठीक है, झांसी हो गया, तो ये सारे देख सकते हैं आपका, ये सारे जगह पे यहाँ पे आपको जो है मिल सकता है। और ये जो आपका बीस इक्कीस यानी ईयर जो होगा बीस इक्कीस के लिए है, ठीक है, एक साल का यहाँ पे आपको अप्रेंटिसशिप होने वाला है। अब यहाँ पे देखिए यदि हम लोग मिनिमम यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखें तो एज की यदि बात करें तो आपका जो पंद्रह साल से नीचे का नहीं होना चाहिए और मैक्सिमम जो है आपका चौबीस साल से ऊपर का नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। और यदि आप S C S T O B C से आते हैं तो आपको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एस टी एस सी वालों को फाइव ईयर्स दिए जाएंगे और ओ बी सी वालों को यहाँ पे थ्री ईयर्स जो एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। और यदि आप पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से आते हैं तो आपको यहाँ पे मैक्सिमम दस ईयर जो है छूट मिलेगा। एक्स सर्विसमैन है तो भी आपको यहाँ पे टेन ईयर्स इस तरह से छूट यहाँ पे मिलेगा, ठीक है, एज में।
अब हम लोग यहाँ पे यदि देखें तो यहाँ पे सेपरेटली देखिए लिख दिया गया है कि किनका जो एज मतलब जो डेट ऑफ बर्थ है वो किसके बीच में होना चाहिए। तो यदि आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपका जो जन्म देख सकते हैं यहाँ पे कौन से, यहाँ से nineteen seventeen, nineteen ninety seven से लेके आपका 2006 तक के जिनका भी जन्म हुआ है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं जनरल कैंडिडेट के लिए। उसी तरह से एसटी की बात करें तो यहाँ पे बिरानवे से लेके आपका 2006 तक है। उसके बाद एसटी की बात करें तो बिरानवे से लेके 2006 इनका भी है। ओबीसी की बात करें तो चौरानवे से लेके 2006 तक के बीच में जिनका भी डेट ऑफ बर्थ है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसको आप लोग देख लीजिएगा एक बार अच्छी तरह से। उसके बाद सेपरेट इसका जो लिंक है वीडियो का, मतलब आपका जो पीडीएफ का, वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड करके अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। अब एसेंशियल क्वालिफिकेशंस की बात कर लें यहाँ पे, तो देखिए आपने यदि टेंथ कर रखा है, टेन प्लस टू, ठीक है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा नंबर देखिए यहाँ पे क्या है, पहला ये था कंडीशन, दूसरा कंडीशन है आपका यहाँ पे यदि आपने N C B T, S C B T से ten eight plus I T I किया है, ठीक है, एट्थ क्लास पास किया और I T I किया है तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और तीसरा जो यहाँ पे टेक्निकल क्वालिफिकेशंस, इसमें देखिए आपका I T I यदि आपने किया है टेंथ के बाद एन सी बी टी या फिर एस सी बी टी से, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे क्वालिफिकेशंस हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कौन-कौन से ट्रेड के स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो पहला आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे फीटर है, ठीक है। दूसरा जो ट्रेड है वो वेल्डर है। तीसरा जो आपका वो है आर्मेचर वाइंडर, ठीक है। उसके बाद है मैकेनिस्ट है, कारपेंटर है, इलेक्ट्रीशियन है, पेंटर है, मैकेनिक्स यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद information communication technology system maintenance है, वायरमैन है। तो बहुत सारे ट्रेड्स यहाँ पे देख सकते हैं, सारा दिया गया है। प्लम्बर है आपका, मैकेनिक्स कम ऑपरेटर है, ठीक है। तो हेल्थ, ये सारे चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं। टोटल मिला के यदि बात करें तो 19 ट्रेड यहाँ पे अवेलेबल है जो कि इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यदि हम लोग यहाँ पे देखें, एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि यदि आपका रिज़ल्ट जो है वो अभी नहीं आया है, वेटिंग में है, वेटिंग में है, तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यदि आपका रिज़ल्ट सत्ताईस सात दो हज़ार इक्कीस, यानी जब आज के डेट में जब मतलब कि अप्लाई यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसके पहले आपका पास आउट होना ज़रूरी है। तो एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यदि आप इसके पहले पास आउट हैं तभी आप इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। आपके सर्टिफिकेट पे ये डेट से पहले का डेट मेंशन होना चाहिए, तभी इसके लिए आप अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। तो जो भी अठारह बीस सेशन के स्टूडेंट हैं वो देख लेंगे एक बार कि उनका जो सर्टिफिकेट आया है उसमें डेट इससे पहले मेंशन है, तो आप इसके लिए बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए डिप्लोमा है, यदि आप डिग्री होल्डर हैं तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं करेंगे, सिर्फ ओनली ये आईटीआई स्टूडेंट के लिए ही है। अब चलिए नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं, यहाँ पे ट्रेड वाइज स्लॉट हो गया, ये सारी चीज़ आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ जो मैं बस आपको वो सारी चीज़ बता देता हूँ यहाँ पे।
तो ये सारे रिजर्वेशन से रिलेटेड है, तो उसको मैं यहाँ पे स्किप करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे पेमेंट की बात करें, देखिए यहाँ पे हंड्रेड रुपये जो आपको फ़ीस देने होंगे यदि आप लोग जनरल या फिर ओबीसी कैंडिडेट हैं तो, और यदि एस टी एस सी हैं, वोमेन हैं, तो आपको यहाँ पे ज़ीरो, कोई फीस नहीं लगेगा, ठीक है। पेमेंट जो आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन मोड में कर पाएंगे, जब आप लोग अप्लाई कीजिएगा तो उस समय आपको पता चल जाएगा कि कैसे पेमेंट करना है, वो सारे चीज़ मैं बता दूंगा, ठीक है। उसका देखिए आप कंप्लीट फॉर्म जो वो कैसे फिलअप करेंगे, तो उसके लिए आपको ये वेबसाइट है R R C P P R Y G dot O R G, ठीक है। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है जहाँ से आपको अप्लाई करना है। तो अप्लाई जो है दो अगस्त के बाद से शुरू होगा, इसलिए मैं अभी वीडियो उसके ऊपर भी बना दूंगा। ये लिंक जो है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, वहाँ से भी आप लोग इसको ऊपर आके देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपके पास सब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं वो मैं यहाँ कुछ डिस्कस कर दूँ। तो ये सारा आपका जो है फिजिकल स्टैंडर्ड वगैरह है, तो इसको छोड़िए, अभी लीव कीजिए। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा जब तब जाके आपका जो है ये सारे चीज़ काम आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। आपका सिलेक्शन जो वो किस बेसिस पे यहाँ पे होगा, तो आप लोग देखिए आपका जो टेंथ में मार्क्स है प्लस आपका जो आईटीआई में मार्क्स है, दोनों को यहाँ पे मिला के आपका मेरिट जो वो प्रिपेयर किया जाएगा, ठीक है। फिफ्टी परसेंट वेटेज टेंथ को दिया जाएगा, फिफ्टी परसेंट आपका आईटीआई के मार्क्स को दिया जाएगा, ठीक है। तो टोटल मिला के आपका इस बेसिस पे जो यहाँ पे मेरिट प्रिपेयर होगा, और जो एट प्लस आईटीआई है, जिन्होंने एट के बाद आईटीआई किया है उनका एट और प्लस आपका आईटीआई दोनों को यहाँ पे मार्क्स को मिला के जो है किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा एक बार, ओके। तो इस बेसिस पे आपका यहाँ पे जो सिलेक्शन होगा, ठीक है। और शॉर्टलिस्ट जो किया जाएगा, जितना नंबर ऑफ वैकेंसी है उसके 1.5 टाइम्स not जो कैंडिडेट है उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए क्लियरली लिख दिया है, कोई भी रिटर्न टेस्ट या वाइवा जो है नहीं होगा, ठीक है। सिंपल आपका मार्क्स के बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन होगा। चलिए नेक्स्ट, और यहाँ पे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो ट्रेनिंग होगा वो वन ईयर का यहाँ पे है, देख देख सकते हैं। और स्टाइपन जो आपको जो अप्रेंटिसशिप एक्ट है उसके हिसाब से जो भी स्टाइपन है वो आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे क्लियरली मेंशन नहीं किया गया है, पर जो अप्रेंटिसशिप के लिए जो गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित है उस उतना स्टाइपन आपको दिए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं मोड ऑफ एप्लीकेशन, कैसे आपको इसके लिए अप्लाई करना है। तो इसके लिए आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको पर्सनल डिटेल्स जो अपना फिलअप करना पड़ेगा, उसमें आपको आधार नंबर आपके लिए मैंडेटरी है। यदि आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाइएगा। आधार कार्ड चाहिए या फिर आपके पास इनरोलमेंट आईडी चाहिए, ठीक है। या पैन कार्ड यहाँ पे आप डाल सकते हैं। मार्कशीट हो गया, सीजीपीए हो गया, डिवीज़न वर्कशॉप ट्रेड जहाँ पे आप करना चाहते हैं वो सारी चीज़ यहाँ पे सिलेक्ट करना आपको होगा, पर्सनल डिटेल्स में फिलअप करना होगा, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट यदि हम लोग बात करें तो यहाँ देखिए आधार कार्ड के लिए दूसरा ऑप्शन है आधार कार्ड, या फिर आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन अपने आधार के लिए किया हुआ है तो इनरोलमेंट आईडी, ये सारी चीज़ आप फिलअप कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद आपको फादर्स नेम, ये सारी चीज़ जो है आपका जो भी आप फिलअप कीजिएगा वो आप मैट्रिक के बेसिस पे कीजिएगा, ठीक है। जो भी आपके मैट्रिक के सर्टिफिकेट में रहेगा वही आपको यहाँ पे फिलअप करना है, क्योंकि जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाइएगा तो उस समय आपका मिलाया जाएगा मैट्रिक के सर्टिफिकेट के साथ, और यदि नहीं मैच करेगा तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो और देखिए यहाँ पे मोबाइल और ईमेल ये मैंडेटरी है, ये तो आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम पे चाहिए होगा, तो इसलिए आप अपना सेपरेट एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ज़रूर बना लें। उसके बाद यहाँ पे सारा चीज़ फिलअप करने के बाद आपको चॉइस ऑफ फिलिंग, ये सारा जब मैं आपको फॉर्म फिलअप करूँगा तो उस समय ये डिटेल्स आपको बता दूँगा, अभी ये आपके काम का नहीं है, ठीक है। और डॉक्यूमेंट में यदि देखें, डॉक्यूमेंट जो चाहिए आपको होगा वो 50 से लेके 200 के बी के बीच में चाहिए होगा। 8 का यदि आपने 8 प्लस I T I किया है तो आपको 8 का चाहिए होगा, ठीक है। Certificate proof of date of birth, उसमें आप 10th का सर्टिफिकेट डाल सकते हैं। उसके बाद ITI का सर्टिफिकेट चाहिए होगा, ITI का मार्कशीट चाहिए होगा, ठीक है। तो ये सारे चीज़ जो आपको यहाँ पे स्कैन कॉपी लगेगा 50 से ले लेके 200 के बी के बीच में पीडीएफ फॉर्मेट में, ठीक है। ये सारी चीज़ आपको अपलोड करना रहेगा। फ़ोटो हो गया आपका, सिग्नेचर हो गया, कलर फोटोग्राफ आपको यहाँ पे लगेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ देख लीजिएगा एक बार। चलिए, तो बस इतना ही इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ था जो मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया, और बाकी जो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आप लोग फिर पढ़ना चाहते हैं तो उसको मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा पीडीएफ का लिंक, ठीक है, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा एक बार। चलिए, और यहाँ से आप लोग जो है ट्रेड वाइज देख सकते हैं किसमें कितना कुल वैकेंसी है, तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। ये जो लिस्ट है ये आप लोग देख लीजिएगा, टोटल आपको कितना किसमें वैकेंसी है उसका यहाँ पे टेबल दिया गया है, ठीक है, किस डिवीज़न में कितना है। झांसी देख सकते हैं, ये झांसी डिवीज़न का है। उसी तरह ऊपर जो आपका प्रयागराज डिवीज़न का है, ठीक है, तो कहाँ पे कितना वैकेंसी है ये यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, आप लोग एक बार देख लीजिएगा और जो भी आपको सही लगे वहाँ पे आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में।